ओमशान्ति। सुनते हैं आज का प्रश्न उत्तर सेशन। सबसे पहले संगीता बहन पूछ रही हैं, मैं एक साल से भाई जी ज्ञान में हूँ, छः महीने से पवित्र जीवन जी रही हूँ, सेंटर पर अभी एक बार भी नहीं गई, मुरली तीन चार बार पढ़ लेती हूँ, लेकिन मेरा योग अच्छा नहीं लग रहा। बिना सेंटर पर जाए क्या शिव बाबा के बच्चे नहीं बन सकते? मैं इसके लिए क्या करूं? विनाश का समय भी नज़दीक है और मेरा योग भी नहीं लगता, मेरा मार्ग प्रदर्शन कीजिए। संगीता बहन, आपका योग नहीं लगता क्योंकि नेगेटिव थिंकिंग के कारण। सच पूछें आपका योग लगता है, लेकिन आप नेगेटिव सोचती हैं कि नहीं लगता। नहीं लगता, आपका योग लगता है। क्यों? क्योंकि बिना योग लगे बाबा से निश्चय किए बिना मैं भगवान की बच्ची हूँ, भगवान की आज्ञा है, आप पवित्र जीवन नहीं व्यतीत कर सकती। वो तभी की जब आपका प्यार है बाबा से। तो योग तो यही हुआ ना, जब मेरा बाबा मान लिया उसकी आज्ञा पे चल रही हो। मुरली तीन चार बार तो मैं भी नहीं पढ़ता, आप पढ़ती हैं तो आप तो मेरे से ज़्यादा योगिन हैं, क्योंकि बाबा ने कहा मुरली से प्यार उसी को है जिसको मुरली मनोहर से प्यार है। तो सच्चा योगी बनने का एक स्टेप ये भी है। दादी पढ़ती थी तीन चार बार मुरली, केवल मुरली पढ़ते हुए कौन मुझे सुना रहा है ये याद रखो, भगवान के महावाक्य सुन रही हूँ, तो फिर आपको बहुत ही अच्छा लगेगा और आपका योग यही योग है। मुरली की मुख्य मुख्य पॉइंट सूक्ष्म वतन में शिव बाबा सामने, मैं आत्मा सामने, और बाबा मुझे डायरेक्ट सुना रहे हैं, नशा चढ़ा रहे हैं, जैसे मुरली में नशे वाली पॉइंट्स याद कर लो रोज। तो ये योग का तरीका टीचर संबंध की याद है, टीचर संबंध से भी याद करना है, पिता संबंध से भी याद करना है। हम्म, बार बार नशा, भगवान की बेटी हूँ, नशे की दस पंद्रह पॉइंट आप निकाल लें, वो फिर फिर रिवाइज करें तो देखो आपको कितना ना योग सही लगेगा। रही बात सेंटर पर एक बार भी नहीं गई, कोई बात नहीं, लेकिन ऐसा नहीं है कि शिव बाबा के बच्चे नहीं बन सकते, सेंटर पर जाए बिना बन सकते हैं, लेकिन पक्के बच्चे, अच्छे बच्चे, परिवार जो बाबा का घर बना हुआ है वहाँ अगर अच्छा है, आप कभी-कभी चलो बंधन है, आप रोज़ नहीं जा सकती तो सप्ताह में जाओ, सप्ताह में नहीं जा सकती तो पंद्रह दिन में जाओ, फिर महीने में जाओ, जाओ ज़रूर, थोड़ा संबंध हो, बहनों से कनेक्शन हो, फ़ोन पे भी रोज़ संपर्क कर सकती हो बहनों से। जो निमित्त बाबा ने रखी हैं उससे आपको अच्छी गाइडेंस मिलेगी और आपकी योग की स्टेज भी अच्छी हो जाएगी। आप बिल्कुल नहीं जाती हो, इसीलिए थोड़ा योग में मुश्किलात आ रही है, तो आप ये करिए। नेक्स्ट बंटी भाई पूछ रहे हैं गुजरात से, कर्ज लिया है तो चुकाना पड़ता है, मेरी नीयत ऐसी नहीं है पैसे लेकर वापस ना करूं, मैं इस जन्म में ही अपना सारा कर्जा चुकाना चाहता हूं, लेकिन काम कम है इसलिए चुकाना मुश्किल है, क्या करें? बंटी भाई, पहले तो बाबा ने कहा कर्ज मर्ज है, कर्ज नहीं लेना चाहिए, कर्ज लेते जाओ चुका ना सको फायदा क्या, थोड़े में गुजारा कर लो, कर्ज ना ले में। लेकिन अब ले ही लिया है तो चुकाने की नीयत है, ये अच्छी बात है। फिर प्रयास पूरी करो, जितना भी उतरता है मजबूरी बता दो, आगे नहीं लेना है, और थोड़ा थोड़ा उतारते जाओ, टेंशन नहीं बिल्कुल होना चाहिए, टेंशन फ्री। और बाबा से अगर रोज़ पावरफुल योग करोगे, 108 घंटा प्रति मास योग करो और शक्तिशाली योग करो, रोज़ तीन साढ़े तीन घंटा करेंगे और अमृत वेला वेरी पावरफुल योग, फिर आप देखो कोई ना कोई जुगाड़ ऐसा मिलेगा जिससे आपको बाबा अर्निंग कराएगा और आपका कर्ज सारा उतर जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन शीतल बहन पूछ रही हैं, स्वयं का रिगार्ड कैसे रखना होता है? स्वयं का रिगार्ड रखने के लिए जो शिव भगवान ने हमें टाइटल दिए हैं, जो बाबा हमारी इतनी महिमा करते हैं, मन को स्वीकार कराना, उसको स्वीकार करना ही खुद का रिगार्ड रखना है। समझो बाबा ने कहा तुम एक महान आत्मा हो, ये निश्चय कर लेना, मैं इस सृष्टि की एक महान आत्मा हूँ, मैं इस सृष्टि की महान कॉमन सोल नहीं हूँ, मैं एक विशेष आत्मा। इतना पक्का निश्चय सबकॉन्शियस माइंड में कर लेना, यही है स्वयं का रिगार्ड रखना। आज बाबा से सुनते भी हैं फिर भी बुद्धि कहती है मैं इतनी महान तो नहीं हूँ, मैं तो साधारण ही हूँ, कोई खास काम तो कर नहीं रही। अंदर की बुद्धि स्वीकार नहीं करती है, लेकिन अंदर स्वीकार जिस दिन कर लेगी फिर स्वतः योग लगा रहे, फिर तो नशा ऐसा चढ़ेगा कि पूछो नहीं।
तो ये इसी चीज़ की कमी है। हम स्वयं का रिगार्ड, हम स्वयं के जो सम्मान के टाइटल मिले हुए हैं उनको हम मन बुद्धि से स्वीकार नहीं किया हुआ, केवल रिपीट करते रहते हैं। स्वीकार करना ही स्वयं का रिगार्ड। मैं इतनी पूज्य आत्मा, मैं कैसे कुछ छोटा कर्म कर सकती हूँ, इतनी विशेष आत्मा। तो ये है महान अपना रिगार्ड रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन हितेश भाई पूछ रहे हैं, ओम शांति भाई जी, मेरी जॉब नहीं लग रही, बहुत ज़्यादा टेंशन है, मन करता है मर जाऊं। हितेश भाई, मरना कोई हल नहीं है। मर के फिर मरना भी एक महापाप। अगर अब परिस्थितियां ठीक नहीं हो रही तो पूर्व जन्म के कोई पाप हैं या इस जन्म के, और एक उसमें महापाप ऐड होने के बाद आप बच नहीं पाएंगे। चोला जरूर बदल जाएगा लेकिन तनाव और भी अधिक रहेगा। शरीर छूटने के बाद भी भटकेगी आत्मा और अगले जन्म में भी यही, क्योंकि पाप और ऐड हो गया, बोझा और ऐड हो गया। इसलिए सीधी बात समझो हितेश भाई, आपकी जॉब नहीं लग रही, आप पावरफुल बाबा की याद में रहो, योग लगाओ, फिर बाबा जरूर कहीं ना कहीं सेटिंग कराएंगे। और दूसरा, हम अपने स्टेटस सिंबल बना लेते हैं कि मुझे इतनी वाली जॉब मिलनी चाहिए। अरे चाहे छोटी तो हर आदमी को मिल जाती है, आज क्या मुश्किल है। कौन मजदूरी की और कोई भी किसी प्रकार की जॉब छोटी मोटी तो सबको मिल, लेकिन हम मरना मंजूर करते हैं, छोटी जॉब नहीं करते हैं। अरे हमारे प्राइम मिनिस्टर चाय बेचने का जॉब किया, आज टाइम आने पे प्राइम मिनिस्टर भी बने। छोटी मिले जो मिले करो, उसके बाद फिर आगे बढ़ते रहेगा, बाबा बढ़ाता रहेगा। हम्म, मरना कोई सॉल्यूशन नहीं है। फिर भी आपको जॉब चाहिए तो आप हमें संपर्क करें, हम भी आपकी मदद करेंगे। कहीं ना कहीं इंडस्ट्री में कहीं कुछ आपको ज़रूर हेल्प करेंगे, लेकिन आप दृढ़ प्रतिज्ञा करो कि मरने का संकल्प कभी नहीं करना। ठीक है, शिव बाबा साथ है, मददगार है, उसका निश्चय बढ़ाओ, योग लगाओ, तब सब कुछ ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूनम बहन पूछ रही हैं, ओम शांति भाई जी, अगर कोई बहन आकर किसी की बुराई करे और मुझे उनकी बात नहीं सुननी, मैं उनको हटा भी नहीं सकती, तो ऐसे समय में क्या करें?
हाँ पूनम बहन, युक्ति से मुक्ति प्राप्त करो। आप वो बुराई करे, आप कोशिश करके उसकी कोई ना कोई बीच में, हाँ ठीक है, लेकिन देखो उसमें ये गुण भी बहुत है, उसमें ये विशेषता भी बहुत है, भले वो लाल पीली हो, भले कुछ हो, पर आप विशेषता भी बाबा फिर साथ बताती भी रहो। बाबा ने कहा ना सबकी विशेषता देखनी है। प्यारे बाबा ने ये भी तो बताया ना, बुराई तो हमारे में भी है, आप में भी है। अच्छा बताओ उसमें कौन सी विशेषता है, कोई विशेषता भी तो होगी। वो आप पे अपना रंग चढ़ाए, आप अपना चढ़ाएं, तो जब देखेगी ये ग्राहक नहीं है, आगे से वो बंद कर देगी आपके सामने बुराई करना, क्योंकि उसे पता है ये अच्छाई जरूर उसकी वर्णन करेगी। और फिर भी वो संस्कारों के अधीन हो, फिर किसी युक्ति से कुछ काम में अभी आई कह के चला जाना चाहिए, ताकि हमें उससे मुक्त होना ज़रूरी है, क्योंकि बुराई सुनते सुनते उसका भी असर होता है, तो हम उससे अपना बचाव करें। तो इस तरीके से हम अपने आप को बचा सकते हैं।